हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स। एक मोबाइल है रेडमी की तरफ से, रेडमी का Note 8, जो आपको मिलता है दस हज़ार में, ये आपको दस हज़ार में ऑनलाइन मिल जाएगा। दूसरी तरफ है इन्फिनिक्स का S5 lite, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। इस मोबाइल की कीमत है सिर्फ आठ हज़ार रुपये। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं दस हज़ार में Note 8 के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी इस मोबाइल के साथ आपको नॉर्मल ही दी गई है। इसके बाद रखा हुआ मिलता है मोबाइल। मेरे पास ये व्हाइट कलर में है, इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको एक बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर डेटा केबल मिलती है जो कि एक टाइप सी केबल है। रेडमी के Note 8 में आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट दिया गया है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर के अंदर काफ़ी हैवी चार्जर। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। आपको अलग से खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ये एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में रेडमी के Note 8 के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो उस मोबाइल में आपको काफ़ी बढ़िया ही सामान मिलता है। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार रुपये और कम खर्च करते हैं तो इन्फिनिक्स के S5 lite के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इन्फिनिक्स को, इसमें भी सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखा हुआ मिलता है ये स्क्रीन गार्ड, जिसको आप खुद से लगा सकते हैं। इसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल और एक रखा हुआ मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी इसकी भी आपको नॉर्मल दी गई है रेडमी के Note 8 की तरह। आखिर में रखी हुई मिलती है एक डेटा केबल। अब दोस्तों डेटा केबल की क्वालिटी इसकी सही है, लेकिन इसके अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट नहीं मिलता, जो आपको रेडमी के Note 8 में दिया गया है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट वन पॉइंट टू एम्पियर का। तो दोस्तों ये इसके अंदर थोड़ी सी आपको कमी देखने को मिलती है। इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी नहीं मिलता और बॉक्स के अंदर फास्ट चार्जर नहीं दिया गया। लेकिन रेट के हिसाब से देखा जाए तो फिर भी इस मोबाइल के साथ आपको काफ़ी अच्छा ही सामान मिलता है। रेडमी के Note 8 की कीमत भी दो हज़ार रुपये ज़्यादा है, तो इस वजह से आपको Note 8 के अंदर टाइप सी केबल भी मिलती है, फास्ट चार्जर भी दिया गया है। इसकी दो हज़ार रुपये कीमत कम है। रेट के हिसाब से देखा जाए तो फिर भी दोनों मोबाइल्स के साथ अपनी अपनी जगह आपको बहुत अच्छा ही सामान मिलता है और भी ज़्यादा अच्छा मिलता है रेडमी के Note 8 के अंदर। Redmi Note 8 इसमें और ज़्यादा अच्छा है। चलिए बात कर लेते हैं अब डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन मिलते हैं। देखने में ये दोनों ही मोबाइल्स आपको काफ़ी अच्छे लगते हैं। आप देख सकते हैं ब्लू कलर के अंदर इन्फिनिक्स भी अच्छा लग रहा है, व्हाइट कलर में रेडमी का Note 8 भी। डिज़ाइन के अंदर आपको वैसे जो क्वालिटी मिलती है वो Note 8 की और ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इसके अंदर आपको ग्लास लुक दिया गया है। इसमें आपको लगा हुआ मिलता है गोरिल्ला ग्लास। रेडमी के Note 8 में आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती, तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो रेडमी के Note 8 की ज़्यादा अच्छी है। इसके अलावा दोस्तों बात करें कैमरे के बारे में, तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 16 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का, तीसरा दिया गया है लो लाइट सेंसर। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में आपको 8000 के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है। डे लाइट के अंदर इसमें आपको कैमरे की परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया मिलती है, लेकिन लो लाइट के अंदर इसका कैमरा नॉर्मल ही है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 13 मेगापिक्सल का, कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रेडमी के Note 8 में ज़्यादा अच्छी मिलती है। कैमरे के अंदर Redmi Note 8 ज़्यादा बढ़िया है। अगर आपकी कैमरे की ही ज़रूरत है, आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है, तो इस मोबाइल के अंदर आपको ज़्यादा अच्छा कैमरा दिया गया है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको अच्छा लगा ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। बाकी दोस्तों बैक पैनल पर आपको दोनों मोबाइल्स में फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। इसके अलावा बात करें डिस्प्ले के बारे में तो रेडमी के Note 8 में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.3 इंचज़ का, सवा छः इंच के आसपास इसमें आपको डिस्प्ले दी गई है। लेकिन इन्फिनिक्स के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.6 इंचज़ की, साढ़े छः इंच से भी और थोड़ी ज़्यादा डिस्प्ले दी गई है आपको इन्फिनिक्स के अंदर। डिस्प्ले के साइज़ के अंदर आपको इन्फिनिक्स का S5 lite ज़्यादा अच्छा मिलता है रेडमी के Note 8 से। बाकी दोस्तों एक बहुत बड़ा फ़र्क ये है, रेडमी के Note 8 में आपको मिलती है नॉच वाली डिस्प्ले और इन्फिनिक्स के अंदर आपको दिया गया है पंच होल कैमरा। वो मैं आपको करीब से अभी दिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं यूजर इंटरफेस के बारे में। तो रेडमी के Note 8 में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और इन्फिनिक्स के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस वैसे दोनों मोबाइल्स के अपनी अपनी जगह बहुत अच्छा है, ये आपकी पर्सनल चॉइस है आपको कौन सा मोबाइल देखने में ज़्यादा अच्छा लग रहा है, अंदर से Features किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। बाकी दोस्तों डिस्प्ले में करीब से आपको दोनों की दिखा देता हूँ। अब डिस्प्ले के अंदर बहुत बड़ा फ़र्क ये है, डिस्प्ले के अंदर ही आपको लेफ्ट साइड पर कैमरा मिलता है इन्फिनिक्स के अंदर, जो काफ़ी न्यू डिज़ाइन है, ये काफ़ी अच्छा लगता है। इस बजट में आपको किसी भी मोबाइल के अंदर ये डिज़ाइन देखने को नहीं मिलता डिस्प्ले का, लेकिन डिस्प्ले के अंदर जो क्वालिटी है वो रेडमी के Note 8 की ज़्यादा अच्छी है। कलर्स के अंदर Redmi Note 8 की डिस्प्ले अच्छी है, लेकिन डिस्प्ले का जो साइज़ है, डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो आपको इन्फिनिक्स के S5 lite के अंदर ज़्यादा अच्छा दिया गया है रेडमी के Note 8 से। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिलती है। अच्छी चीज़ ये है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूबी दोनों मोबाइल्स के अंदर है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। टाइप सी पोर्ट आपको रेडमी के Note 8 में मिलता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ आपको मिलते हैं वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। रेडमी के Note 8 में ऊपर की तरफ आपको I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप रेडमी के Note 8 से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब इस चीज़ के अंदर इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसके अंदर आपको उतनी ही मेमोरी मिलती है जो आपको रेडमी के Note 8 में दस हज़ार में मिलती है, और इस मोबाइल की कीमत भी दो हज़ार रुपये कम है। बाकी दोस्तों मैंने दोनों मोबाइल्स में कुछ एप्लीकेशंस इंस्टॉल कर रखी हैं, जिस वजह से इनकी मेमोरी थोड़ी कम हो गई, वरना आपको इन्फिनिक्स के अंदर आपको मिलती है चौंसठ जी बी में से चौवन जी बी के आसपास, और रेडमी के Note 8 के अंदर आपको मिलती है अड़तालीस उनचास जी बी के आसपास। तो तकरीबन आपको पाँच से छः जी बी ज़्यादा मिलती है इन्फिनिक्स के अंदर रेडमी के Note 8 से, और इसकी कीमत भी दो हज़ार रुपये कम है। इसके अलावा दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड पाई। इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं इन्फिनिक्स के अंदर थोड़ी आपको बड़ी मिलती है रेडमी के Note 8 से, इस चीज़ में थोड़ा सा और अच्छा है इन्फिनिक्स। बाकी दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की।
एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों अच्छे हैं। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो रेडमी के Note 8 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 665 प्रोसेसर और इन्फिनिक्स के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का P22 processor. अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, गेम वगैरह आपको ज़्यादा नहीं खेलना है, तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने के लिए ही मोबाइल लेना है, तो रेडमी का Note 8 आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये सारी खूबियाँ और कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है, इन्फिनिक्स पे या फिर रेडमी पे। इसके बाद जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि कुछ खूबियाँ रेडमी के अंदर अच्छी हैं और कुछ खूबियाँ इन्फिनिक्स के अंदर। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिस्प्ले का डिज़ाइन, आपको डिज़ाइन यूनिक चाहिए तो डिस्प्ले के डिज़ाइन के अंदर डिस्प्ले के साइज़ में आपको Infinix S5 lite ज़्यादा अच्छा मिलता है, आप इन्फिनिक्स लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी बैकअप दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है। आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए इन्फिनिक्स, क्योंकि इसकी कीमत दो हज़ार रुपये और कम है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की रैम इंटरनल स्टोरेज, तो वो भी आपको ज़्यादा मिलती है इन्फिनिक्स के अंदर और इसकी कीमत भी दो हज़ार रुपये कम है, आप इन्फिनिक्स लीजिएगा। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले की क्वालिटी, आपको डिस्प्ले के कलर्स अच्छे चाहिए तो, तो आप रेडमी का Note 8 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, आपको डिज़ाइन की क्वालिटी अच्छी चाहिए तो भी आप रेडमी का Note 8 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा डिज़ाइन के अंदर। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको कैमरे की परफॉर्मेंस भी ज़्यादा अच्छी मिलती है रेडमी के Note 8 के अंदर, आप Redmi Note 8 लीजिएगा। बाकी अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आप एक हैवी यूज़र हैं तो भी आप रेडमी का Note 8 ही लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चार खूबियाँ रेडमी के Note 8 में हैं, चार खूबियाँ इन्फिनिक्स के S5 lite के अंदर। रेडमी के Note 8 में एक तो इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी, दूसरा इसका डिज़ाइन, तीसरा इसका कैमरा और चौथा इसका प्रोसेसर। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स के अंदर आपको चार खूबियाँ ये मिलती हैं। एक तो इसका डिस्प्ले का डिज़ाइन और साइज़ काफ़ी बढ़िया है, बिल्कुल यूनिक डिज़ाइन है डिस्प्ले में, पंच होल कैमरा। दूसरा इस मोबाइल के अंदर आपको बैटरी अच्छी मिलती है कम कीमत पे ही। तीसरा इस मोबाइल के अंदर आपको रैम और इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा दी गई है। और चौथी खूबी इस मोबाइल की कीमत दो हज़ार रुपये कम है। अगर आपका बजट ज़्यादा नहीं है, आप आठ हज़ार तक का ही मोबाइल लेना चाहते हैं तो आप Infinix S5 lite ले सकते हैं। तो ये आपकी ज़रूरत के ऊपर मैटर करता है, आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। अब आप मुझे बताइएगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में Redmi Note 8 पसंद आया, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है इसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ ही घंटी का निशान है, इसे भी दबा दीजिएगा ताकि नई अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। अगर आप इन दोनों में से किसी का भी कंपैरिजन देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ तो वो चीज़ भी कमेंट करके बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा उस वीडियो को जल्दी आपके लिए लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।